डिली के पूर्व डिप्टी सेम मनी सिसोधिया ने रिहाई के बाद सनिवार को आमादमी पार्टी के कारयालाय में कारकारताओं को संबोधित किया दुनिया की सारी ताकतें भी अगर इकटी हो जाएं तो सचाई को हरा नहीं सकती। सिसोधिया ने सुप्रीम कोट का अभार जताया और साथ ही उन वकीलों को भी धन्यवाद कहा जिन्होंने उनके लिए कोट में केस लाड़ा था। सिसोधिया ने कहा बजरंगबली की किरपा है कि 17 महिने के बाद मैं रिया हो गया। एक ही सपलता का मंत्र है दिल्ली के एक बक्चो के लिए सांदार स्कूल बनवाना हैं। हम तो रत के घोड़े हैं और हमारा असली सार्थी जेल में बंद है और वह बाहर आ जाएगा। जेल के ताले तूटेंगे और केजरी वाल छुटेंगे। पूर्मत्री सिसोधिया ने कहा EDCBI का ताना बाना इसलिए नहीं बना क्योंकि बेमानी हो गई। इसलिए बुना गया क्योंकि केजरी वाल का नाम पूरे देश में इमानदारी का प्रतीक बन गया है। बेजेपी को जो खुद को दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी कहती है एक राज में यह साबित नहीं कर पाई कि उनके एक राज में इमानदारी से काम हो रहा है। सिसोधिया ने आंगे कहा बगमान के घर देर है लेकिन अंदेर नहीं। उन्होंने तो बहुत कोश्य की कि मेरे उपर संजय के उपर ऐसी धरायन लगाई कि जो आतंकियों ड्रग माफियों पर लगाई जाती हैं ताकि जेल में सड़ जाएं। लेकिन आपके आशुओं का आ साम डंड भेद कल उन्हें जेल भेजना उन पर हमले करवाना लेकिन उसके बावजूद एक एक आदमी टिका रहा और ना तूटा और ना जुका। सिसोधिया ने वकील अविसे एक मनु सिंदवी का अभार जताते हुए कहा कि उनका धन्यवात करना चाहता हूँ उन्होंने बीजेपी के जूट का परदा फास किया। सिसोधिया ने कहा कि मुझसे कहा गया कि 17 मैंने बाद जेल से आई हैं तो कुछ दिन चुट्टी ले लीजिए। मैंने कहा कि छितिया मनाने नहीं खुन पसीना बहाने आया हूँ। हम बीजेपी की जमानत जब्त कराएंगे बीज दी चुकत की रिपोर्ट